हम और आप लोगों ने बाकायदा तौर पे एक इक्वेशन लिखी हुई थी, chromosome is equal to DNA plus proteins. Protein की स्टोरी क्या थी वो पूरी की पूरी मैंने आपके साथ शेयर की हुई थी, लेकिन जो प्रोटीन्स थे जिसको हम और आप लोगों ने हिस्टोन या ऑक्टेमियर भी कहा हुआ था, बोर्ड के ऊपर मैंने इसका डायग्राम आप लोगों को कुछ ऐसे बनाया हुआ था। एक ऐसे होगा, दूसरा फिर ऐसे होगा, तीसरा ऐसे होगा और फिर चौथा ऐसे होगा। तो ये H two A, H two B और एच थ्री और एच फोर ये प्रेजेंट थे। लेकिन साथ में मैंने आपके साथ ये बात शेयर की हुई थी कि ये दो दो मालिक्यूल्स होंगे, तो थ्री डी में इसके पीछे मैं इसको ऐसे बना लेता हूँ, ये वो टू टू मालिक्यूल्स हैं जो कि इनके प्रेजेंट होते हैं। तो आखिर में ये है क्या, मैं यहाँ पे लिखवा लेता हूँ, ये वो ऑक्टेमियर है, लेकिन इस ऑक्टेमियर के ऊपर चार्ज कौन सा है, पॉजिटिव, और ये है एल्केलाइन यानी बेसिक इन नेचर है। ये बात हम और आप लोगों ने शेयर की हुई थी, लेकिन साथ में मैंने आपके साथ ये बात भी बताई हुई थी कि आप लोग बोर्ड के ऊपर ऐसे बना सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग हाथ से भी करना चाहें तो भी आप लोग इसको ऐसे कर ले हाथ को, H two A, H two B, H three और एच फोर, तो सामने आप लोगों को एक एक मालिक्यूल नज़र आ रहा है, पीछे को भी इसका एक एक मालिक्यूल जो है वो प्रेजेंट है। तो ये एट मालिक्यूल्स होते हैं ऑक्टेमियर, कुछ इस फॉर्म में होते हैं। अब आ जाते हैं डीएनए के ऊपर। तो अगर आप लोग फॉर एग्जांपल इस हेडफोन को आप लोग कंसिडर कर ले कि ये हमारे साथ कोई डीएनए का मालिक्यूल जो है ये फिर एक प्रेजेंट है, लेकिन इधर ही एक बात आपके ज़हन में और बिठा दूं, एमसीक्यूज़ के लिहाज से भी इंपॉर्टेंट है, वैसे भी अगर आप लोग बुक को रीडिंग दे दें तो भी आपके लिए फ़ायदेमंद होगा कि जब भी मैं कहूँ डीएनए यानी डीएनए का एक मालिक्यूल, सो डीएनए का एक मालिक्यूल का मतलब यह है दो स्ट्रैंड्स यानी two strand, because DNA single molecule is double stranded. तो आपके ज़हन में कहीं ये बात ना हो कि एक स्ट्रैंड एक मालिक्यूल है, दूसरा स्ट्रैंड दूसरा मालिक्यूल है, नहीं, DNA simply means two strands, इसमें दो स्ट्रैंड्स होते हैं, एक डीएनए के अंदर दो स्ट्रैंड्स होते हैं। ये बिल्कुल ऐसे ही होता है जिस तरह के हम कहते हैं कि हेमोग्लोबिन, तो हेमोग्लोबिन में चार प्रोटीन के मालिक्यूल्स होते हैं, चार प्रोटीन स्ट्रैंड्स होते हैं वहां पे बाकायदा तौर पे। तो एक हेमोग्लोबिन का मतलब चार स्ट्रैंड्स, ये बात आपके ज़हन में होनी चाहिए। इस तरह से एक डीएनए का मतलब यह है डीएनए के दो स्ट्रैंड्स, हाँ, तो इनमें यह होता है। और अगर मैं एक एक स्ट्रैंड को कहूंगा तो फिर हम बाकायदा तौर पे इसको ऐसे कहते हैं कि एक स्ट्रैंड में ऐसा है, एक स्ट्रैंड, तो वो बाकायदा तौर पे सिंगल स्ट्रैंड का नाम लेते हैं, otherwise DNA means two strands. तो फॉर एग्जांपल ये तो हमारे साथ हो गया ऑक्टेमियर, हम और आप लोगों ने इसकी स्टोरी पढ़ी हुई थी, डीएनए की स्टोरी हम और आप लोगों ने पढ़ी हुई है। अब हम और आप लोग इसे क्रोमोसोम को बना रहे हैं, तो क्रोमोसोम तो बना हुआ है इस डीएनए और इस ऑक्टेमियर से। तो होता क्या है कि उधर पे तो वो प्रोटीन ऑक्टेमियर मैंने बना दिया है, डीएनए को आप लोग कंसिडर कर ले कि जो हेडफोन मैंने लिया हुआ है ये वाला, ये हमारे साथ कोई डीएनए का एक मॉलिक्यूल है, एक डीएनए है, तो उसमें ये दो स्ट्रैंड्स हमारे साथ प्रेजेंट है। तो ये जो दो स्ट्रैंड्स हैं, अगर आप लोग इसको देख लें, इनमें हीलिक्स होते हैं। तो वो हीलिक्स कैसे होते हैं? वो हीलिक्स ऐसे होंगे, ऐसे जाएगा, फिर ये ऐसे जाएगा, फिर ये ऐसे आएगा, फिर ये ऐसे जाएगा, हीलिकल। लेकिन चूंकि उसको मैं ऐसे शो नहीं कर सकता, तो समझाने के लिए मैं इसमें हेलिक्स को ऐसे बना लेता हूँ, ये ऐसे हेलिकल होता है। हालांकि ये हेलिकल स्ट्रक्चर है नहीं, गलती कर रहा हूँ, पर समझाने के लिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। So DNA which itself is a helical structure, ऐसे है, इसमें कोई शक नहीं है। टू स्ट्रैंड है, एक मॉलिक्यूल है, दोनों स्ट्रैंड्स हेलिकल है। तो फिर ये होता क्या है कि ये जो हेलिकल स्ट्रक्चर होता है डीएनए का, जो कि टू हेलिक्स है, डबल है, हेलिकल है, तो ये तो हम और आप लोगों ने ऑक्टेमियर को बनाया हुआ था, जो मैंने बोर्ड के ऊपर बनाया हुआ है, तो ये इसके ऊपर देख ले मेरी तरफ होता कैसे है, ये एक मर्तबा इसके ऊपर ऐसे आ जाता है, फिर ये दूसरी मर्तबा फिर इसके ऊपर आ जाता है। तो कितने टाइम मैंने इसके ऊपर कर लिया है? टू टाइम्स। तो अगर आप लोगों ने बचपन में वो गेम खेली हुई हो कि सारे ऐसे गोल से बैठ जाते हैं, किसी के साथ कोई चादर होता है, वो चादर को ऐसे रोटेट कर लेता है और किसी के पीछे उसको रख लेता है, तो you know कि हम इसको फिर निकाल लेते हैं और फिर आप इससे किसी को मारते हैं। तो बाज़ दफ़ा अगर आपको किसी के ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है तो वो चादर ऑलरेडी हेलिकल होता है, लेकिन हेलिकल को फिर आप लोग फिर से हेलिकल बना लेते हैं, यानी फिर आप इसको हेलिकल बना लेते हैं। तो अगर आप लोग हेलिकल को फिर हेलिकल बना दे, तो इसके लिए आपकी बुक ने बड़ा खूबसूरत लफ्ज़ लिखा हुआ है, सुपर हेलिक्स, यानी हेलिक्स को आपने फिर हेलिकल किया, सुपर हेलिक्स, या कुछ लोग इसको सुपर ट्विस्ट भी लोग कहते हैं। ये दो अल्फाज हैं जो इस्तेमाल होते हैं। So DNA itself is a helical structure. Helix का लफ्ज़ मैंने आप लोगों को समझाया हुआ था, लेकिन अगर हेलिकल को आप फिर हेलिकल कर ले तो फिर हम इसको सुपर हेलिक्स या सुपर ट्विस्ट के अल्फाज हम फिर इसके लिए इस्तेमाल करते हैं। तो होता क्या है कि ये तो हमारे साथ प्रेजेंट था वो ऑक्टेमियर हिस्टोन था, एट मॉलिक्यूल्स थे, इसके ऊपर डीएनए एक मर्तबा हेलिकल फिर हेलिकल है, तो फिर मैं कह सकता हूं कि इसके ऊपर ये सुपर हेलिक्स या सुपर ट्विस्ट की फार्म में इसके ऊपर ये ऐसे प्रेजेंट होता है। ये बात आप लोगों ने भूलनी नहीं है।
ये पता होना चाहिए, ऐसे डबल फॉर्म है, तीन नहीं होते, एक नहीं होता, two times. It means DNA wrap, बाकायदा तौर पर W R A P book ने ये लफ्ज लिखा हुआ है, रेप ट्वाइस, और फिर लिखा हुआ है it's called super helix और सुपर ट्विस्ट हम इसको कहते हैं। तो अगर मैं इसको बोर्ड के ऊपर बनाऊं तो फिर आप लोग थोड़े से मार्कर को देखते जाएं ताकि आप लोगों को समझ आ जाए। वो DNA का एक स्ट्रैंड ऐसे आ रहा है, एक मर्तबा इसके ऊपर ऐसे हुआ, फिर सेकेंड टाइम फिर से हुआ, टू टाइम्स, दो मर्तबा। तो अगर मैं इसको DNA तो दो स्ट्रैंड्स हैं, तो एक स्ट्रैंड मैंने बना दिया है, दूसरा वाला चलो किसी और कदर से मैं इसको समझा देता हूँ, वो इसके ऊपर इस फार्म में ये प्रेजेंट होता है। ये वो दो स्ट्रैंड्स हैं जो कि इसके फार्म में इसके ऊपर ऐसे प्रेजेंट होते हैं। जो चीज़ मैंने यहाँ पे इसके ऊपर शो कर ली है, ये, ये ग्रीन सी, ये कोई और चीज़ नहीं है, ये वो DNA है। लेकिन जो DNA है वो जिस फार्म में इसके ऊपर प्रेजेंट है वो प्रेजेंट है सुपर ट्विस्ट या सुपर हेलिक्स। लेकिन जो DNA है इसके ऊपर जो चार्ज है वो नेगेटिव है, पर फितरतन ये एसिडिक है। इसका मतलब कि DNA इसके ऊपर आ रहा है, तो अगर ऊपर आ रहा है तो फिर तो ये अबव हुआ, पेरिफेरी पे हुआ, लेकिन जो ऑक्टेमियर है वो तो अंदर की तरफ चला गया। तब जाके उसने लिखा हुआ है कि जो ऑक्टेमियर होता है it is present in the form of core, C O R E, ये अंदर की तरफ होता है, ये प्रेजेंट होता है। एक अंदाजे के मुताबिक ये जो कोई चीज उसने बना दी है, जो बना दी है, अब अगर आप लोग देख ले तो उसमें तो ऑक्टेमियर, ऑक्टेमियर भी हुआ, इसके ऊपर जो DNA है वो भी सुपर ट्विस्ट, सुपर हेलिक्स के फॉर्म में, इसके फॉर्म में ये प्रेजेंट है, इसके ऊपर ये प्रेजेंट है। जो चीज हम और आप लोगों ने शो कर ली है, इसको आपके बुक ने एक नाम दिया हुआ है न्यूक्लियोसोम। न्यूक्लियोसोम। तो अगर मैं पूछूं या कहीं पूछा गया कि न्यूक्लियोसोम में क्या है, तो उधर पे तो ऑक्टेमियर है। उस ऑक्टेमियर में कौन कौन से हिस्टोन्स नहीं है, एच वन नहीं है, कौन से हैं, एच टू ए है, एच टू बी है, एच थ्री है, एच फोर है, और बाकी नहीं है। लेकिन इसके ऊपर जो DNA है वो भी सुपर हेलिक्स, सुपर ट्विस्ट के फॉर्म में प्रेजेंट है। प्लीज आप लोग इसके लिए हेलिक्स का लफ्ज आप लोग इस्तेमाल ना कर लें, ये आप लोगों को पता होना चाहिए जो चीज बन गई है इसका न्यूक्लियोसोम। तो अगर आप लोग इस न्यूक्लियोसोम को देख लें तो इस पे चार्ज होगा ना, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव कैंसल, ये एसिडिक, ये एल्केलाइन कैंसल। तो न्यूक्लियोसोम चार्ज के लिहाज से भी न्यूट्रल, पीएच के लिहाज से भी न्यूट्रल हो गया। लेकिन इनमें कितनी चीजें आ गई हैं, दो चीजें आ गई हैं। इसमें प्रोटीन भी है in the form of octamere, इसमें एच वन नहीं होगा, और इसके अंदर वो DNA भी है, लेकिन वो सुपर हेलिक्स, सुपर ट्विस्ट की फॉर्म में प्रेजेंट है।
ये जो न्यूक्लियोसोम होता है इसके बहुत ज़्यादा फायदे हैं। इनमें से इसका एक फ़ायदा क्या हुआ कि उसने डीएनए को स्टेबल किया। ये बात मैंने आपके साथ पहले ही शेयर की हुई थी, DNA in pure form is unstable. इसका मतलब कि डीएनए की स्टेबिलिटी के लिए कुदरत ने ये प्रोटीन बनाए हुए ऑक्टेमियर। आपके ज़हन में ये बात होनी चाहिए, बाज़ दफ़ा ये बात पूछी जाती है कि ऑक्टेमियर की स्टेबिलिटी के लिए डीएनए नहीं है, डीएनए की स्टेबिलिटी के लिए ये ऑक्टेमियर, ये हिस्टोन, ये प्रोटीन प्रेजेंट है ताकि वो स्टेबल हो जाए। अगर ये प्रोटीन ना होता तो फिर तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, वो एसिडिक है, फिर तो वो अनस्टेबल होता। तो डीएनए की स्टेबिलिटी के लिए सारा कुछ हो गया है, नंबर वन। इसका फायदा ये हुआ न्यूक्लियोसोम का। दूसरा फायदा इसका ये है कि अगर आप लोग ये जो डीएनए है, जहां पे ये सुपर ट्विस्ट है, सुपर हेलिक्स है, ये है क्या? वो तो डीएनए है। डीएनए किस चीज का बना हुआ है? वो तो न्यूक्लियोटाइड्स है। तो अगर आप लोग इन न्यूक्लियोटाइड्स को काउंट कर लें तो वो 200 होते हैं। इसका मतलब कि सुपर ट्विस्ट में, सुपर हेलिक्स में 200 न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं। तो फिर इसका फायदा क्या होता है? इसका फायदा यह होता है कि अगर आप लोग एक सेल ले लें, उसके अंदर आप लोग एक न्यूक्लियस ले लें, न्यूक्लियस के अंदर तो क्रोमोसोम से, क्रोमोसोम के अंदर तो डीएनए और प्रोटीन है, डीएनए तो बना हुआ है न्यूक्लियोटाइड्स का, न्यूक्लियोटाइड्स तो 6 बिलियन है। तो अगर ये ऐसे डिस्पर्स होते, खुले खुले होते, ओपन होते, तो फिर ये न्यूक्लियस के अंदर एकोमोडेट ना होते, मसला होता। तो कुदरत ने क्या किया हुआ है कि उन न्यूक्लियोटाइड्स को लिए ये न्यूक्लियोसोम बनाए हुए हैं और यहां पे ये कंडेंस हो जाते हैं, कंपैक्ट हो जाते हैं। और इसका फायदा क्या होता है कि इतने ज्यादा न्यूक्लियोटाइड्स को ये फिर कंपैक्ट कर लेता है और उसका जो डायमीटर है ये फिर बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप लोगों ने बूस या भूसा देखा होगा, ये बाजार में इसके केक्स मिलते हैं, वो जो पैक होते हैं, अभी अभी ताज़ा ईद गुजर गई है, उधर पे आप लोगों ने देखा भी होगा, लोग इसको लाते हैं, तो उधर पे बहुत ज़्यादा बूस होता है, भूसा होता है, उसके केक्स होते हैं, उन केक्स में इसको पैक किया जाता है, कंप्रेस किया जाता है। तो अगर आप लोग उसी एक केक को लें और कहीं अगर आप लोग इसको ओपन कर लें उस भूसे को, तो वो पूरा का पूरा बहुत सारा जगह को ये फिर गंदा कर सकता है, ये जब ओपन हो जाए। तो अगर आप लोग उसमें से हर एक भूसे को कंसिडर कर ले कि ये एक न्यूक्लियोटाइड है, तो अगर देख ले वो बहुत ज्यादा भूसा न्यूक्लियोटाइड ये कंपैक्ट हो जाता है, कंप्रेस हो जाता है एक केक की फॉर्म में। ये बिल्कुल ऐसे होता है कि 200 न्यूक्लियोटाइड्स को एक केक की फॉर्म में कंप्रेस कर लेता है और उस केक को फिर हम और आप लोग न्यूक्लियोसोम कहते हैं। इसका एक फायदा ये हुआ कि उसने डीएनए के इतने ज्यादा न्यूक्लियोटाइड्स को कंपैक्ट भी किया। तो न्यूक्लियोसोम के हमारे साथ दो फायदे हो गए हैं, डीएनए को स्टेबल भी किया, नंबर टू उसने बहुत ज्यादा न्यूक्लियोटाइड्स को कंपैक्ट भी किया। बुक ने ये बात लिखी हुई है, पता होना चाहिए आप लोगों को। चार्ज कौन सा है? जीरो, न्यूट्रल। पीएच कौन सा है? न्यूट्रल, वो कुछ उसके ऊपर नहीं है। तो ये पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए। लेकिन अगर आप लोग 200 न्यूक्लियोटाइड्स को ले लें, हर एक का जो डायमीटर है you know 0.34 nanometre, so 0.34 nanometre, 0.34 nanometre, 0.34 nanometre, आप लोग जाएं 200 तक आप लोग इसको कर लें। तो अगर 200 न्यूक्लियोटाइड्स को आप लोग ओपनली छोड़ दें तो फिर तो इसका बहुत ज्यादा डायमीटर बन जाएगा। लेकिन जब न्यूक्लियोसोम इन 200 न्यूक्लियोटाइड्स को कंपैक्ट कर ले तो इससे फिर इसका डायमीटर 200 के मुकाबले में कम हो जाएगा। खुद 200 से इंडिविजुअली अगर आप लोग इसको ले, सबको ले ले तो फिर उससे ज्यादा होगा। तो फिर ये कितना बन जाता है? तो फिर ये 10 नैनोमीटर बन जाता है। तो 10 नैनोमीटर आप लोगों को ज्यादा नजर आएगा, लेकिन 10 नैनोमीटर बहुत कम है क्योंकि उसने 200 न्यूक्लियोटाइड्स को भी कंप्रेस किया हुआ है। तो अगर आप लोग सोचेंगे ना कि मैंने तो आप लोगों के साथ ये बात शेयर कर ली है कि न्यूक्लियोसोम का फायदा यह है कि वो तो इनको कंपैक्ट कर लेगा, कंप्रेस कर लेगा, तो वो कंप्लीट कंप्रेस की वजह से तो फिर साइज जो ने, क्या है इसका डायामीटर है वो तो फिर कम होना चाहिए। ये तो 10 नैनोमीटर है तो 10 नैनोमीटर आप लोगों को ज्यादा नजर आएगा, लेकिन आप लोग इस लिहाज से भी सोचे कि वहां पे 200 न्यूक्लियोटाइड भी प्रेजेंट है, तो उस 200 में अगर ये सेपरेट सेपरेट होते तो फिर ये बहुत ज्यादा जगह ऑक्यूपाई करता as compare to the 10 nanometre. तो पुराने बुक्स में इसको लिखते थे कि ये 9 नैनोमीटर है, फिर बुक्स आए 10 नैनोमीटर है, कुछ इसको 11 नैनोमीटर लिखते हैं। तो आमतौर पर स्टूडेंट्स को हम फिर बताते हैं कि आप 10 प्लस माइनस 1 लिख दें, यानी प्लस 1 तो 11 नैनोमीटर हो जाएगा, माइनस 1 तो 9 नैनोमीटर हो जाएगा, अदरवाइज नॉर्मली इसको 10 नैनोमीटर ही लिखते हैं। ये तो अच्छा, ये बात तो इसकी समझ आनी चाहिए आप लोगों को। अब फिर आप लोगों से एमसीक्यूज में ये बात पूछी जा सकती है कि एक सुपर ट्विस्ट या सुपर हेलिक्स में कितने न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं? 200। लेकिन उधर पे भी एक हेलिक्स मैंने आप लोगों को बताया हुआ था, वहां पे 10 थे। तो DNA के एक हेलिक्स के अंदर 10 न्यूक्लियोटाइड्स, पिछले लेक्चर में मैंने आप लोगों को बता दिया है, लेकिन DNA के एक सुपर ट्विस्ट के अंदर 200 है। तो कहीं पूछा गया कि हाफ हेलिक्स में उधर पे कितने न्यूक्लियोटाइड्स, तो 5, लेकिन हाफ सुपर हेलिक्स में तो 100। टू हेलिक्स के अंदर कितने न्यूक्लियोटाइड्स, तो 20, टू सुपर हेलिक्स के अंदर तो फिर 200। ये आप लोगों ने सोचना होगा कि क्या पूछ रहा है मुझसे, तो फिर आप लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट, बुक में नहीं है, ऐसे आप लोगों को कह रहा हूं कि अगर एक हेलिक्स के अंदर, सिंपल वो जो हेलिक्स है उसमें 10 न्यूक्लियोटाइड्स हैं, तो अगर हमारे साथ 100 न्यूक्लियोटाइड्स होते तो फिर ये कितने हेलिक्स बनाता? 10।
तो अगर 200 न्यूक्लियोटाइड्स तो फिर कितने हेलिक्स बना था? 20। तो अगर आप लोग यहां पे देख ले 200 न्यूक्लियोटाइड्स एक सुपर हेलिक्स के अंदर है, इसका मतलब कि 200 न्यूक्लियोटाइड्स 20 हेलिक्स को बनाता है। So in other words I can say 20 helix makes a single super helix. Concept है, पता होना चाहिए, इशारा दे रहा हूं। इसका मतलब यह हुआ कि इसके ऊपर कितने तकरीबन ये हेलिक्स होते हैं, तकरीबन 20 हेलिक्स जो होते हैं वो एक सुपर हेलिक्स को बना लेते हैं। तो न्यूक्लियोसोम के ऊपर एक सुपर हेलिक्स होता है, लेकिन वहां पे हेलिक्स कितने होंगे वो फिर 20 हेलिक्स बन जाएंगे। लेकिन एक हेलिक्स में कितने न्यूक्लियोटाइड्स हैं? 10, लेकिन एक सुपर हेलिक्स में कितने हैं? 200। बाकी आप लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। ये जो न्यूक्लियोसोम होता है एक हुआ, फिर इसके बाद कोई दूसरा न्यूक्लियोसोम भी होगा ना, तो जल्दी में अगर मैं इसको बना दूं तो फिर यहां पे कोई एक हुआ, यहां पे कोई दूसरा हुआ, ये फिर से वो ऑक्टेमियर हुआ, इसके ऊपर फिर से वो डीएनए सुपर हेलिक्स में प्रेजेंट है, फिर इधर पे कोई न्यूक्लियोसोम होगा, फिर इसके ऊपर ये प्रेजेंट होगा। तो अगर आप लोग इस न्यूक्लियोसोम को देख लें और इस न्यूक्लियोसोम को देख लें तो इसके बीच में आप लोगों को कोई चीज नजर आएगी, ये भी कोई और चीज नहीं है, ये डीएनए है। इस डीएनए को जिसने इस न्यूक्लियोसोम को और इस न्यूक्लियोसोम को आपस में लिंक किया, आपस में कनेक्ट किया, बुक ने इसके लिए एक लफ्ज लिखा हुआ है लिंकर डीएनए। तो लिंकर डीएनए है क्या? लिंकर डीएनए असल में क्रोमोसोम के अंदर जो न्यूक्लियोसोम्स होते हैं उस एक क्रोमो, उस एक न्यूक्लियोसोम को दूसरे न्यूक्लियोसोम के साथ ये लिंक करता है, तब जाके हम इसको लिंकर डीएनए भी हम इसको कहते हैं। बहुत ज़्यादा डेप्थ में हम नहीं जाएंगे, लेकिन फिर भी आप लोगों को एक इशारा दे दूं कि स्टैंडर्ड बुक्स लिखते हैं कि आउट ऑफ 200 न्यूक्लियोटाइड्स इसमें 170 इस न्यूक्लियोसोम के ऊपर प्रेजेंट होते हैं, जो बाकी 30 होते हैं वो इस लिंकर डीएनए को बना लेते हैं। लेकिन चूंकि लिंकर डीएनए की लेंथ आपके कोर्स में है नहीं, बहुत ज़्यादा हम और आप लोग डेप्थ में नहीं जाएंगे। हमारा और आप लोगों का सादा कॉन्सेप्ट यह है कि 200 न्यूक्लियोटाइड जो है ये एक सुपर हेलिक्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। लिंकर डीएनए के बारे में कुछ नहीं लिखा गया है। जनरली मैंने आपके साथ बात शेयर कर ली है, जनरली आप लोगों को पता होना चाहिए, ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर मैं पूछूं कि जो लिंकर डीएनए है इसका बेसिक फंक्शन क्या हुआ, वो एक न्यूक्लियोसोम को दूसरे न्यूक्लियोसोम के साथ ये लिंक करता है, अटैच करता है, इसका फायदा यही है। तो जो लिंकर डीएनए है ये तो प्योर डीएनए हुई है ना, प्योर डीएनए है ना, इधर पे किसी किस्म का प्रोटीन नहीं है। तो डीएनए के ऊपर चार्ज कौन सा है, वो तो नेगेटिव है, फितरतन क्या है, वो तो एसिडिक है। इसका मतलब कि जो छोटा लिंकर डीएनए है ये फिर अनस्टेबल हुआ।
तो इसको भी कुदरत तो स्टेबल करेगा, अदरवाइज तो मसले क्रिएट होंगे। तो अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि हिस्टोन का कौन सा प्रोटीन था जो मैंने बताया हुआ था पार्टिसिपेट नहीं करेगा, एच वन ना, शाबाश है। तो वो जो एच वन होता है वो इसके ऊपर आ जाता है, और इस एच वन का मेन फंक्शन क्या है कि वो जो लिंकर डीएनए है इस डीएनए को स्टेबल कर लेता है। तो आप देख ले, कहीं क्वेश्चन में पूछा गया कि ऑक्टेमियर में कौन सा वाला हिस्टोन नहीं होता, एच वन। कहीं पूछा गया लिंकर डीएनए, ये तो बुक के अंदर उसने बात लिखी हुई है, वहां पे कौन सा प्रोटीन प्रेजेंट होता है हिस्टोन का, एच वन। कौन से नहीं होते तो वो H two A, H two B, H three, H four. लेकिन जो एच वन है इसका सिंगल मॉलिक्यूल है, लिंकर डीएनए के ऊपर सिंगल मॉलिक्यूल है, डबल नहीं है। अगर आप लोग बाकी को देख ले जो ऑक्टेमियर है उसमें वो डबल डबल जो है ये प्रेजेंट है। तो कहीं पूछा गया ऑक्टेमियर में कौन सा नहीं होता, एच वन नहीं होता। एच वन के कितने मॉलिक्यूल्स होते हैं लिंकर डीएनए के ऊपर, वन होता है। एच टू बी के कितने मॉलिक्यूल्स होते हैं ऑक्टेमियर में, टू होते हैं। ये बातें फिर आप लोगों को समझ आनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट, वो ये है कि जिस तरह हम कहते हैं कि प्रोटीन का जो basic structural and functional unit है इसको हम आपको अमाइनो एसिड कहते हैं। लेकिन बाद दफ़ा ये क्रोमोसोम की लैंग्वेज में पूछ लेते हैं कि क्रोमोसोम के basic structural and functional unit जो कि प्रोटीन में जो कि प्रेजेंट होता है इसको हम और आप लोग क्या कहते हैं, तो उसको हम और आप लोग कोई और चीज़ नहीं कहते, उसको हम और आप लोग ऑक्टेमियर फिर कहेंगे। क्रोमोसोम में कहीं पूछा गया, अदरवाइज अमाइनो एसिड्स हैं, अदरवाइज अमाइनो एसिड्स हैं, हाँ तो अदरवाइज अमाइनो एसिड्स हैं। लेकिन कहीं डीएनए के अंदर पूछा गया तो फिर वो न्यूक्लियोटाइड्स है कि इसके basic structural and functional unit को हम क्या कहते हैं, तो फिर वो न्यूक्लियोटाइड्स होंगे। लेकिन कहीं पूछा गया क्रोमोसोम के basic structural and functional unit को हम क्या कहते हैं, तो फिर ये न्यूक्लियोसोम होगा। So nucleosome is the basic structural and functional unit of the chromosome one. मैं पूछ रहा हूं कि अगर जो क्रोमोसोम है इसका जो basic structural and functional unit है जिसको हम आप लोग न्यूक्लियोसोम कहते हैं, क्या इसके न्यूक्लियोसोम में एच वन है? नहीं है। इसका मतलब कि nucleosome chrome basic structural and functional unit है क्रोमोसोम का, लेकिन उस basic structural and functional unit में जो हिस्टोन पार्टिसिपेट नहीं करता वो एच वन है। लेकिन जो क्रोमोसोम हमारे साथ बन रहा है उसमें एच वन पार्टिसिपेट करता है। तो बड़ी जबरदस्त, बड़ी टेक्निकल बात है, एच वन क्रोमोसोम की फॉर्मेशन में तो हिस्सा लेता है लेकिन इसके basic structural and functional unit में नहीं है। तो है कहां पे, इन चीजों की आप लोगों को समझ आनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट वो ये है, वो ये है, वो ये है कि तो सारा कुछ हो गया है। अब अगर आप लोग क्रोमोसोम को देख लें तो इसके ऊपर जो न्यूक्लियोसोम्स होंगे ये फिर आप लोगों को बहुत ज्यादा आप लोगों को ऐसे नजर आएंगे। मेरी इंटरेस्ट नहीं रही हुई है कहीं, अगर आप लोगों की है आप लोग इसको कैलकुलेट कर सकते हैं कि अगर हमारे साथ सिक्स बिलियन न्यूक्लियोटाइड्स हैं तो इनमें फिर कितने न्यूक्लियोसोम्स होंगे। तो अगर आप लोग सिक्स बिलियन को टू हंड्रेड के ऊपर डिवाइड कर लें तो इतने आपके साथ न्यूक्लियोसोम भी बन जाएंगे, वो फिर आप लोगों को पता चल जाएगा। तो अगर आप लोग क्रोमोसोम को देख लें तो इसमें जो आप लोगों को कैसे नजर आएंगे, nucleosome, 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 nucleosome. हर एक न्यूक्लियोसोम के बीच में लिंकर DNA भी होगी। तो इसकी अपीयरेंस कैसे होगी समझने की कोशिश कर ले। मेरे हाथ में बीड्स हैं, तस्बे हैं। अगर आप लोग इनमें से इस एक को कंसिडर कर ले, ये एक न्यूक्लियोसोम हुआ, दूसरा nucleosome, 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 ऐसे है ना। लेकिन अगर आप लोग हर एक बीड के बीच में देख ले तो छोटा सा थ्रेड आप लोगों को नजर आ रहा है, ये वो लिंकर DNA है। इसका मतलब ये हुआ कि आपके बुक ने बड़ा खूबसूरत लिखा हुआ है कि क्रोमोसोम की knobby, K N O double B Y, knobby, knobs like इसकी एक्सप्रेशन होती है, या कुछ लोग इसको बीड्स लाइक एक्सप्रेशन कहते हैं कि बीड की तरह इसकी क्रोमोसोम जो होता है वो हमें नजर आता है। क्यों आपको बीड्स की तरह नजर आएगा कि ये हमें न्यूक्लियोसोम नजर आएंगे और न्यूक्लियोसोम के बीच में हमें लिंकर DNA नजर आएगी। समझ आनी चाहिए आप लोगों को, ये सारा कुछ ऐसे होता है। फिर होता क्या है, फिर होता यह है कि अगर फॉर एग्जांपल इस न्यूक्लियोसोम को मैं ले लूं सबको और इसको मैं आपस में ऐसे कंडेंस कर लूं, फिर कंप्रेस कर लूं, ऐसे इसको फिर कंप्रेस किया, तो अगर आप लोग न्यूक्लियोसोम को फिर कंप्रेस कर लें, ऐसे ये न्यूक्लियोसोम है, अगर मैं इसको फिर कंप्रेस कर लूं, न्यूक्लियोसोम को मैंने कंप्रेस किया, तो जो चीज मेरे साथ बन गई है, बुक ने इसके लिए नाम लिखा हुआ है क्रोमेटिन फाइबर, इसके लिए नाम लिखा हुआ है क्रोमेटिन फाइबर। लेकिन क्रोमेटिन फाइबर के लिए आपके बुक ने एक और लफ्ज भी लिखा हुआ है, वह है सोलेनाइड। तो अगर मैं पूछूं कि सोलेनाइड किस चीज से बना, तो वो तो न्यूक्लियोसोम की कंप्रेशन से बना। तो फिर सोलेनाइड या क्रोमेटिन फाइबर का फायदा क्या हुआ? इसका फायदा यह हुआ कि उसने बहुत ज्यादा न्यूक्लियोसोम को कंप्रेस किया, कंपैक्ट किया। इसका मतलब कि कंपैक्शन जा रही है। क्यों कंपैक्शन हो रही है? क्योंकि न्यूक्लियस का साइज बहुत कम है, उधर पे न्यूक्लियोटाइड्स बहुत ज्यादा है। इस कम न्यूक्लियस के अंदर हमने इतने ज्यादा न्यूक्लियोटाइड्स को अगर आपने एकोमोडेट करना है तो अंडरस्टूड बात है, कंपैक्शन तो होगी। तो ये न्यूक्लियोसोम फिर कंपैक्ट हो जाते हैं। सो याद रख ले, न्यूक्लियोसोम का जो कंपैक्ट फॉर्म है इसका क्रोमेटिन फाइबर और सोलेनाइड। लेकिन याद रख ले, न्यूक्लियोसोम से ज्यादा कंपैक्शन क्रोमेटिन फाइबर या सोलेनाइड के अंदर होगी। तो फिर इसका जो डायमीटर होगा सोलेनाइड का, क्रोमेटिन फाइबर का, वो तो न्यूक्लियोसोम से तो ज्यादा होगा ना। हालांकि अगर आप लोग इस क्रोमेटिन फाइबर या सोलेनाइड के अंदर देख ले तो फिर ये बहुत ज्यादा, ये बहुत ज्यादा न्यूक्लियोसोम को एकोमोडेट कर लेगा, बिल्कुल ऐसे ही जिसने इसने बहुत ज्यादा न्यूक्लियोसोम ने न्यूक्लियोटाइड्स को एकोमोडेट किया हुआ है, ऐसे ये भी करेगा। तो इसका जो डायमीटर होता है ना वो 30 नैनोमीटर बन जाता है।
वो कहीं पूछा गया कि इनमें से किसकी कंपेक्शन ज़्यादा है, न्यूक्लियोसोम, क्रोमेटिन फाइबर या सोलेनाइड, बोथ एक जैसी है, फर्क है, तो याद रख ले कंपेक्शन किसकी ज़्यादा है, वो क्रोमेटिन फाइबर की। क्रोमेटिन फाइबर या सोलेनाइड किससे बना हुआ है, कंडेंसेशन ऑफ न्यूक्लियोसोम से बना हुआ है। बात वही होगी, चार्ज नहीं है, पीएच नहीं है, कुछ नहीं है, क्योंकि वो न्यूट्रल चीज़ों से बना हुआ है। लेकिन जब आप लोग किसी चीज़ को कंपेक्ट कर ले तो इसमें हमेशा के लिए कंपेक्शन में आपको दो तरह की जगह आप लोगों को नजर आती है। कुछ जगहों पे कंपेक्शन ज़्यादा होती है, कुछ जगहों पे कंपेक्शन कम होती है। जहां पे कंपेक्शन ज़्यादा है वो माइक्रोस्कोप में आप लोगों को डार्क नजर आएगा। डार्क को लैटिन में हम कहते हैं हेट्रो या हिटीरो। इसका मतलब यह हुआ कि अगर आप लोग इस कंपेक्शन में देख ले तो आप लोगों को एक जगह नजर आएगी जिसको हम आप लोग हेट्रो या हेटीरो, और फिर क्रोमेटिन है ना, सो क्रोमेटिन। लेकिन कुछ जगहों पे ये कंपेक्शन आप लोगों को लाइट नजर आएगी, कम नजर आएगी, कुछ जगहों पे ज्यादा है, जहां पे कम है माइक्रोस्कोप में आप लोगों को वो लाइट नजर आएगा। लाइट को लैटिन में हम कहते हैं यू, ई यू। तो फिर हम और आप लोग इस एरिया को हम कहेंगे you chromatin, E U, और फिर क्रोमेटिन। इसका मतलब ये हुआ कि जो सोलेनाइड होते हैं, क्रोमेटिन फाइबर्स होते हैं, वहां पे न्यूक्लियोसोम की कंडेंसेशन के बेसिस पे दो तरह की जगह हमें नजर आएंगी, हेट्रोक्रोमेटिन होगा, यूक्रोमेटिन होगा। हेट्रोक्रोमेटिन में न्यूक्लियोसोम की कंडेंसेशन ज्यादा होगी, यूक्रोमेटिन में न्यूक्लियोसोम की जो कंडेंसेशन है ना वो फिर कम होगी। लेकिन मैं आमतौर पर स्टूडेंट्स को कहता हूं कि अगर आप लोग फॉर एग्जांपल एक क्लास ले लें, आप लोग इमेजिन करते जाएं, वहां पे स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं, तो अगर आप लोग स्टूडेंट्स को जितना आप सेंटर में जाते हैं, अंदर जाते हैं, वहां पे स्टूडेंट्स की, अ, जो नंबर है वो ज़्यादा होती है, वहां पे वो कंडेंसेशन ज़्यादा होती है। लेकिन जितना आप साइड पे होते हैं, पेरिफेरी पे होते हैं, वहां पे जो स्टूडेंट्स होते हैं उनकी जो कंसंट्रेशन होती है वो फिर कम होती है। तो अगर आप में से मैं किसी स्टूडेंट को कहूं, पूछूं कि जो स्टूडेंट दरमियान में बैठा हुआ है वो आके इधर पे खुद को एक्सप्रेस कर ले, तो इसके लिए आसान होगा कि खुद को एक्सप्रेस कर ले कि नहीं, उस क्लास के अंदर जहां पे स्टूडेंट्स की कंडेंसेशन कम है, जो साइड्स हैं, उनमें से किसी स्टूडेंट को मैं कहूं कि आप आ जाए और खुद को आप एक्सप्रेस कर ले, उनके लिए आसान होगा। मेरे लिहाज से भी, आपके लिहाज से भी, जो दरमियान में बैठे हुए हैं उसके लिए मसला होगा। जहां पे कंडेंसेशन कम है, स्टूडेंट्स कम है, वहां पे किसी स्टूडेंट को निकालना, एक्सप्रेस करना वो फिर आसान होगा। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जो हेट्रोक्रोमेटिन है, यहाँ पे DNA की, न्यूक्लियोसोम्स की कंडेंसेशन ज़्यादा है, तो यहाँ पे जो DNA होगी इसको एक्सप्रेस करने का जो मौका है वो कम मिलेगा, जबकि यूक्रोमेटिन के अंदर जो DNA है वहां पे इसको एक्सप्रेस करने का मौका बहुत ज्यादा मिलेगा।
एक्सप्रेस करने से मेरा मतलब क्या है? हम पढ़ेंगे कि डीएनए होते हैं, जीन्स बनाते हैं, जीन्स बाकायदा तौर पे खुद को एक्सप्रेस करते हैं, एंजाइम्स वगैरह बनाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि मोस्टली जो डीएनए है जो हेटेरोक्रोमेटिन के अंदर होता है वहां पे इसकी एक्सप्रेशन नहीं होती, मतलब कि मोस्टली यहाँ पे जीन्स प्रेजेंट नहीं होते। जो जीन्स प्रेजेंट होते हैं वो इस यूक्रोमेटिन एरिया के अंदर प्रेजेंट होते हैं। ये बात भी आप लोगों को जनरली बता दूं कि ये कहा जाता है कि 90% डीएनए ह्यूमन बींग्स के बॉडी में वो इनएक्टिव है, अनएक्सप्रेस्ड है, उसकी एक्सप्रेशन नहीं होती, वह हेटेरोक्रोमेटिन के अंदर प्रेजेंट होता है। जबकि 10% डीएनए जो है इनकी बाकायदा तौर पे एक्सप्रेशन होती है, वो यूक्रोमेटिन के अंदर प्रेजेंट होता है। एंड you know कि जब डीएनए की एक्सप्रेशन हो तो फिर हम और आप लोग इसको जीन्स कहते हैं। इसका मतलब कि जो 10% डीएनए है इनमें वो जीन्स प्रेजेंट होते हैं, बनाते हैं, 90% में वो नहीं होता। और अगर आप लोग इस 10% में इन नंबर ऑफ जीन्स को काउंट कर ले तो बायोटेक्नोलॉजी चैप्टर में हम पढ़ेंगे 20 से लेके 25,000 तक जीन्स हमारे हर एक सेल के अंदर प्रेजेंट होते हैं, न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होते हैं। इसका मतलब कि 10% डीएनए ने हमारे अंदर 20 से लेके 25,000 तक जीन्स बनाए हुए हैं, जबकि आप देख लें 90% डीएनए वो अनएक्सप्रेस्ड हैं, उन्होंने जीन्स नहीं बनाए हुए हैं, वो किसी काम के नहीं होते। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 10 ने अगर इतने बनाए हुए हैं तो फिर 90 कितने हैं जिन्होंने इनको बनाया हुआ है और वो वहाँ पे अनएक्सप्रेस्ड फार्म में प्रेजेंट है। मुझे पता है आपके जहन में ये बात होगी, लेकिन हम और आप लोग इसको डिस्क्राइब नहीं करेंगे कि क्यों वो अनएक्सप्रेस है, क्यों ये एक्सप्रेस है, क्यों। सादा से अल्फाज में आप लोगों को बता देता हूँ कि जो ये जो 10% है जिसकी एक्सप्रेशन होती है, इनकी हमें ज़रूरत है। ये जो हमारे बॉडी में मुख्तलिफ़ किस्म के करेक्टर्स प्रेजेंट है, ट्रेट्स वगैरह जो होते हैं हमारे बॉडी में, ये सारे इनको ये सारे ये जीन्स इसको कंट्रोल करते हैं, इनकी हमें ज़रूरत नहीं होती। खुदा न ख्वास्ता अगर किसी की हो भी जाए तो ये मुख्तलिफ़ किस्म के जो बीमारियाँ होते हैं, कैंसर वगैरह होते हैं, एड्स वगैरह होते हैं, तो ये भी आमतौर पर जो अनएक्सप्रेस्ड जीन्स होते हैं वो वायरसेस वगैरह उनको एक्टिव कर लेते हैं, तब जाके ये मसले भी क्रिएट हो जाते हैं। तो मैं आमतौर पर स्टूडेंट्स को कहता हूँ कि शुक्र है कि खुदा ने हमारे अंदर इन 90% में से किसी को भी एक्टिव नहीं रखा हुआ है, और शुक्र है कि ये सारे के सारे एक्टिव हैं, तब जाके ये मसले भी नहीं होते। लेकिन सज़ा के तौर पे ये जो मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां हमारे अंदर होती है, उनमें से आमतौर पे इस 90% के अंदर किसी एरिया को एक्टिव कर लेते हैं, तब बंदा एड्स या, या आजकल ये जो आ, क्या है कोरोना, ये जो क्या है इसके अलावा कैंसर वगैरह होते हैं, ये इन चीज़ों को फिर ये काज कर लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट वो ये है, वो ये है कि ये जो मैंने बता दिया है क्रोमेटिन फाइबर तो हमारे साथ ये हो गया, सोलेनाइड तो हो गया है। अब अगर आप लोग इस सोलेनाइड को आप लोग फिर कंडेंस कर ले, यानी मैं इसको फिर कंडेंस कर रहा हूँ, अगर हम और आप लोग इसको फिर कंडेंस कर लेंगे तो जो कंडेंस फार्म इसका बन जाता है, मैंने क्रोमेटिन फाइबर को फिर कंडेंस किया तो जो कंडेंस फार्म इसकी बन जाती है is called as the super coil. तो जो सुपर काइल है याद रख लीजिए इस क्रोमेटिन फाइबर की कंडेंसेशन से बन गया, इसका मतलब super coil is the more condense form than the chromatin fibre one. तो इसका डायमीटर कितना है, बुक ने लिखा हुआ है 200 नैनोमीटर। अब इस बात को मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगा कि 200 आप लोगों को इससे ज्यादा नजर आएगा, लेकिन याद रख ले कि इस सुपर काइल ने बहुत ज्यादा सोलेनाइड को कंडेंस किया हुआ है, ये फिर कम होगा, ये बात आपके ज़हन में होनी चाहिए। तो बाद दफा एमसीक्यूज के अंदर ये बात पूछी जाती है कि इनमें से कौन सा वाला कंडेंस फार्म है, nucleosome, chromatin fibre, super coil. Super coil बहुत ज्यादा कंडेंस फार्म है। बाद दफा इनमें से कौन सा है जो लीस्ट कंडेंस फार्म है, तो फिर वो न्यूक्लियोसोम होगा। बाद दफा पूछा जाता है कि अगर न्यूक्लियोसोम कंडेंस हो जाए तो फिर किस चीज को बनाएगा, क्रोमेटिन फाइबर को बनाएगा। क्रोमेटिन फाइबर अगर कंडेंस हो जाए तो फिर इस चीज को बनाएगा, ये फिर सुपर काइल को बना देगा। लेकिन एक और चीज के अंदर भी आप लोगों ने गलती नहीं करनी है, ये दो मिलते जुलते अल्फाज है, super coil and super twist या सुपर हेलिक्स, मिलते जुलते हैं लेकिन फर्क आपको पता होना चाहिए। सुपर ट्विस्ट क्या है मैंने समझा दिया है, सुपर काइल क्या है मैंने आप लोगों को समझा दिया है। ये जो सुपर काइल होते हैं ये फिर कंडेंस हो जाते हैं, ये फिर से कंडेंस हो गया। अगर आप लोग सुपर काइल को फिर कंडेंस करेंगे तो जिस चीज को ये फिर बना लेता है is called as the chromatid. Chromatids हम इसको फिर कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो सुपर काइल होता है जब ये कंडेंस हो जाए तो फिर जिस चीज को बना देगा उसको हम आप लोग क्रोमेटिड कहेंगे। तो अगर मैं पूछूं कि क्रोमेटिड का डायमीटर सुपर काइल से ज्यादा होना चाहिए, हाँ ज्यादा होना चाहिए। कितना होता है? 700 नैनोमीटर। लेकिन अगर मैं पूछूं कि इस क्रोमेटिड का फायदा क्या हुआ, उसने बहुत ज्यादा सुपर काइल को कंडेंस किया। तो जो एक क्रोमोसोम होता है इसके अंदर जो दो क्रोमेटिड्स होते हैं ये हमें दो नजर आते हैं और आमतौर पे हम इसको ऐसे शो करते हैं, एक ऐसा और दूसरा ऐसा। तो क्रोमोसोम को जब आप लोग इसको ऐसे बनाते हैं तो इसमें एक क्रोमेटिड ये है, एक क्रोमेटिड ये है। तो क्रोमोसोम के अंदर कितने क्रोमेटिड्स हुए? दो। सो 700 एक का है, 700 दूसरे का है, तो फिर 1400 बन जाएगा। और नो डाउट जो एक क्रोमोसोम होता है इसका जो डायमीटर होता है वो 1400 नैनोमीटर हो जाता है। एक नॉर्मल क्रोमोसोम का साइज जो है ये फिर हमारे साथ कुछ इस तरह से बन जाता है। नेक्स्ट पॉइंट वो ये है, ये सारा कुछ इस तरह से बन गया है।
अगर मैं आप लोगों से जनरली कहीं आप लोगों से पूछा गया, जो कि पूछा भी जा सकता है, कि जो एक क्रोमेटिड हमारे साथ बन गया है ये वाला 700 नैनोमीटर का, दो तो 1400, तो अगर मैं पूछूं इस एक क्रोमेटिड में डीएनए के कितने मॉलिक्यूल्स होते हैं, तो ये लफ्ज मैंने आप लोगों को पहले से दिया है, DNA one molecule means two strands. तो अगर आप लोग थोड़ा सा आप लोग इसको खुद ही हल कर ले, इस, इस जगह पे आप लोग फिर इसको पास कर ले, स्टॉप कर ले वीडियो को, फिर आप लोग खुद ही पहले कैलकुलेट कर ले। वो ये है कि अगर आप लोग इस एक क्रोमेटिड में देख ले तो एक क्रोमेटिड तो ये है, तो इस एक क्रोमेटिड में क्रोमोसोम के कितने मॉलिक्यूल्स है, मॉलिक्यूल मींस टू स्ट्रैंड्स, तो वो तो बना हुआ है supercoil, supercoil chromatin fibre, chromatin fibre, nucleosome, nucleosome में डीएनए, लेकिन वो डीएनए टू स्ट्रैंड एक मॉलिक्यूल, it means कि एक क्रोमेटिड के अंदर डीएनए का एक मॉलिक्यूल है। तो एक क्रोमोसोम में कितने क्रोमेटिड्स हैं? दो, तो एक क्रोमोसोम में डीएनए के कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? टू। लेकिन कहीं पूछा गया कि एक क्रोमेटिड में डीएनए के कितने स्ट्रैंड्स हैं? टू, क्योंकि एक मॉलिक्यूल में दो स्ट्रैंड्स हैं, तो एक क्रोमोसोम में डीएनए के स्ट्रैंड्स कितने हो गए हैं? फोर हो गए हैं। तो कहीं पूछा गया कि ह्यूमन बींग्स जो कि डिप्लॉयड है, मींस 46 chromosomes हैं, तो 46 chromosomes में डीएनए के मॉलिक्यूल्स कितने होंगे? तो हर एक क्रोमोसोम के अंदर डीएनए के दो मॉलिक्यूल्स हैं, सो 46 मल्टीप्लाइड बाय 2, 92। इसका मतलब कि 92 मॉलिक्यूल्स वहां पे प्रेजेंट है। लेकिन कहीं पूछा गया कि ह्यूमन बींग्स के जो कि डिप्लॉयड है वहां पे 46 chromosomes हैं, तो 46 क्रोमोसोम में डीएनए के स्ट्रैंड्स कितने होंगे? तो भी बड़ा आसान है, हर एक क्रोमोसोम के अंदर डीएनए के 4 स्ट्रैंड्स हैं, सो 46 मल्टीप्लाइड बाय 4। जरूरी नहीं है कि 46 होगा, बाद दफा पूछा जाता है कि अगर हमारे साथ 6 chromosomes हो तो डीएनए के मॉलिक्यूल्स कितने होंगे? तो 12। डीएनए के स्ट्रैंड्स कितने होंगे? 6 मल्टीप्लाइड बाय 4, 24। इसके ऊपर आप लोग थोड़ा प्रैक्टिस जरूर कर लेंगे। नेक्स्ट, ये जो दो क्रोमेटिड्स होते हैं ताकि कहीं ये सेपरेट ना हो जाए, तो कुदरत ने इनके बीच में प्रोटीन का एक मॉलिक्यूल रखा हुआ है। बुक ने सेंट्रोमियर या प्राइमरी कंस्ट्रिक्शन या काइनेटोकोर या काइनोमियर, मुख्तलिफ किस्म के नाम रखे हुए हैं, पर याद रख ले ये प्रोटीन होता है, इसमें डीएनए वगैरह नहीं होती। फायदा क्या है, जब सेल डिवीजन हो, नाइन टेंथ में आप लोगों ने पढ़ा होगा, ये क्रोमोसोम स्पिंडल फाइबर्स के ऊपर खुद को अटैच कर लेते हैं, तो जहां पे इनकी अटैचमेंट उस टाइम पे होती है, ये इस प्राइमरी कंस्ट्रिक्शन या इस सेंट्रोमियर या काइनेटोकोर या काइनोमियर के थ्रू होता है। इसलिए कुछ लोग इसको स्पिंडल अटैचमेंट प्रोटीन भी लोग इसको कहते हैं। मुख्तलिफ नाम मैंने आप लोगों को बता दिए हैं। वो याद रख ले, जो भी कोई क्रोमोसोम होगा इसके अंदर ये चीज़ ज़रूर प्रेजेंट होगी।
हर एक क्रोमोसोम में नहीं, कुछ क्रोमोसोम में प्राइमरी के बाद यहाँ पे कोई और कंस्ट्रिक्शन भी प्रेजेंट होती है, उसको हम फिर सेकेंडरी कंस्ट्रिक्शन कहते हैं। और इसका फ़ायदा, इसका फंक्शन एक ही है, और वो फंक्शन ये है, यो फंक्शन ये है कि अगर किसी सेल के अंदर न्यूक्लियस में न्यूक्लियोलस प्रेजेंट है तो उस न्यूक्लियोलस को ऑर्गेनाइज करना, ये इस सेकेंडरी कंस्ट्रिक्शन का काम होता है। तब जाके कुछ लोग इसको न्यूक्लियोलर ऑर्गेनाइजर रीजन भी लोग इसको कहते हैं, और आमतौर पे हम इसको एन ओ आर से हम इसको एब्रीविएट करते हैं, न्यूक्लियोलर ऑर्गेनाइजर रीजन। तो पहला वाला क्या है, वो फंक्शन मैंने बता दिया है। ये क्या है, इसका मेन फंक्शन न्यूक्लियोलस को ऑर्गेनाइज करना होता है। वो एक बात आपके ज़हन में होनी चाहिए कि अगर एक सेल है, वहाँ पे न्यूक्लियस है, न्यूक्लिएटेड है, न्यूक्लियोलस है उधर पे, फिर तो उन 46 क्रोमोसोम में से यानी 23 पेयर में से एक पेयर ऐसा होगा जिसके अंदर ये एन ओ आर रीजन होगा। हर एक क्रोमोसोम के पेयर में नहीं होता, ये सिर्फ और सिर्फ एक के अंदर होता है। तब जाके तो हम इसको न्यूक्लियोलर ऑर्गेनाइजर रीजन भी हम इसको कहते हैं, लेकिन ये हर एक क्रोमोसोम के अंदर नहीं होता। आपके बुक ने इस एन ओ आर के लिए सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन का जो लफ्ज़ है वो भी इस्तेमाल किया हुआ है। क्रोमोसोम है, अगर देख ले इसके अंदर बड़ी कीमती चीज़ें, जीन्स पड़े हुए हैं, DNA पड़ी हुई है, कहीं ये ख़राब ना हो जाए। कुदरत ने क्या किया हुआ है कि इनके सर के ऊपर हेलमेट यानी टोपी लगाई हुई है, प्रोटेक्शन के लिए ऐसे लगा होता है। इसको आपके बुक ने नाम दिया हुआ है सैटेलाइट। तो सैटेलाइट क्या होते हैं, ये इसके ऊपर जैसे हम और आप लोग मोटरसाइकिल वगैरह के ऊपर जाते हैं, हेलमेट लगा लेते हैं, ये हेलमेट होता है, टोपी होती है। लेकिन आप देख ले, खुदा ना खास्ता अगर कोई बंदा एक्सीडेंट भी कर ले तो अगर वो हेलमेट ख़राब भी हो जाए, लेकिन आपका जो सर होता है वो बेसिकली बच जाता है। ऐसे ही होता है कि आप अंदाज़ा लगा दें कि एक न्यूक्लियस है, वो उसके वो बहुत अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक है, इसके अंदर 46 chromosomes हैं, तो ये आपस में बाकायदा तौर पे ऐसे इनके जो सर होते हैं, एंड्स होते हैं 46 क्रोमोसोम, ये ऐसे ऐसे टकराते हैं, तो फिर ख़तरा होता है कि ये जो DNA है वो कहीं ख़राब ना हो जाए। तो कुदरत ने इनके ऊपर सैटेलाइट लगाए हुए हैं प्रोटेक्शन के लिए, ताकि फिर ये असल जो DNA है वो ख़राब ना हो जाए। खैर है अगर सैटेलाइट के अंदर जो DNA है वो ख़राब ही क्यों ना हो जाए, लेकिन असल DNA को किसी किस्म का नुकसान ना पहुंच जाए। तो इस सैटेलाइट में जो DNA होती है वो फजूल होती है, बेकार होती है, कबाड़ वाली होती है। कबाड़ को हम कहते हैं जंक। तब जाके वो लफ्ज़ लिखा हुआ है कि सैटेलाइट के अंदर जो DNA प्रेजेंट होती है उनको हम जंक DNA हम फिर इसको कहते हैं। ये जो सैटेलाइट होते हैं, जो जंक DNA जो होती है, इसके बिल्कुल टॉप के ऊपर यहाँ पे यहाँ पे डीएनए प्रेजेंट होती है हर एक टॉप के ऊपर, लेकिन याद रख ले कि यहाँ पे जो डीएनए प्रेजेंट होती है ये बिल्कुल प्योर डीएनए होती है, इसमें किसी किस्म के प्रोटीन वगैरह, ऑक्टेमियर, हिस्टोन्स, इसका कॉन्सेप्ट नहीं होता। बाकी सब जगहों पे ये प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं, सिर्फ ये जो एंड्स होते हैं सैटेलाइट के ऊपर, यहाँ पे ये प्योर डीएनए है, और जो प्योर डीएनए है you know इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। इसका मतलब कि क्रोमोसोम के जो एंड्स होते हैं वो नेगेटिवली चार्ज होते हैं। और इस नेगेटिवली चार्ज का फ़ायदा क्या होता है, जब chromosomes के अंदर सेल डिवीजन होती है तो you know कि 23 क्रोमोसोम किसी एक सेल के अंदर चले जाते हैं, 23 क्रोमोसोम किसी दूसरे सेल के अंदर चले जाते हैं। तो अगर इनमें ये नेगेटिव चार्ज ना होता तो वो क्रोमोसोम आपस में ऐसे स्टक होते स्टक होते, तो सेल डिवीजन में किसी सेल के अंदर क्रोमोसोम ज़्यादा जाते, किसी के अंदर कम जाते, तो उनसे फिर मुख्तलिफ किस्म के जेनेटिक प्रॉब्लम्स होते, साइंड्रोम्स होते। इस तरह के डाउन सिंड्रोम है, टर्नर सिंड्रोम है, क्लिफिल्टर सिंड्रोम है, वो असल में वो जो chromosomes होते हैं वो स्टक हो जाते हैं। लेकिन चूंकि इसके ऊपर कुदरत ने नेगेटिव चार्ज वाली प्योर डीएनए रखी हुई है, इसका फ़ायदा ये होता है कि जब दो क्रोमोसोम आमने सामने आते हैं तो इनके जो नेगेटिव नेगेटिव चार्ज होते हैं ये फिर एक दूसरे को रिपेल करते हैं, और इस रिपेलिंग का फ़ायदा ये होता है कि फिर वो आपस में मर्ज नहीं होते और सेल डिवीजन में फिर किसी किस्म का नुकसान जो है ये फिर इसको नहीं होता। इन एंड्स को आपके बुक ने जो नाम दिया हुआ है वो है टीलोमियर का। इसका मतलब कि जो एंड्स होते हैं वहाँ पे प्योर डीएनए है, नेगेटिव चार्ज होता है, टीलोमियर है। इसका फ़ायदा ये होता है कि जो chromosomes होते हैं ये फिर आपस में स्टक भी नहीं होते। तो हर एक का फ़ायदा आप लोगों को बता दिया है। ये जो chromosomes होते हैं इनमें टाइप्स भी होते हैं, लेकिन जो टाइप्स हैं वो on the basis of centromere है, यानी on the basis of primary constriction है, स्पिंडल अटैचमेंट प्रोटीन है, इनके बेसिस पे होते हैं और इनके बेसिस पे chromosomes के फोर टाइप्स होते हैं। बहुत ही आसान है, मेटा बहुत ही आसान है, you know four types होते हैं। इनमें से एक को हम और आप लोग मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक और टीलोसेंट्रिक। मेटासेंट्रिक में सेंटर में होता है, दोनों आर्म्स लेंथ में इक्वल होते हैं, बहुत आसान है। सब मेटासेंट्रिक में थोड़ा नीचे होता है, जो आर्म्स बनते हैं वो अनइक्वल होते हैं। एक्रोसेंट्रिक में क्लोज टू एंड्स होते हैं, तो एक आर्म बहुत लेंथी बन जाते हैं, दूसरे वाले बहुत छोटे बन जाते हैं। टीलोसेंट्रिक में बिल्कुल एंड के ऊपर ये सारा कुछ प्रेजेंट होता है, तब जाके दो आर्म्स होते ही नहीं हैं, जबकि दो आर्म बहुत ही लेंथी बन जाते हैं। तो जो चार किस्म के chromosomes हैं, these are on the basis of position of the centromere, कि कहाँ पे प्रेजेंट है, दरमियान तो मेटासेंट्रिक, दरमियान से थोड़ा नीचे तो सब मेटासेंट्रिक, क्लोज टू एंड, तो एक्रोसेंट्रिक और बिल्कुल एंड के ऊपर, तो फिर हम और आप लोग इसको टीलोसेंट्रिक हम इसको कहते हैं। लेकिन इधर ही आप लोगों को बता दूं कि एक और कंफ्यूजन जो कि आप लोगों को वो ना ले जाए, एक टीलोसेंट्रिक है और एक टीलोमियर का लफ्ज भी मैंने लिखा हुआ है। सो टीलोमियर और टीलोसेंट्रिक में फर्क क्या है? Telomere is actually part of the chromosome, ये हर एक क्रोमोसोम के ऊपर प्रेजेंट होता है, लेकिन एक टीलोसेंट्रिक भी है। Telocentric is a type of chromosome. तो इन दोनों में फर्क क्या है कि टीलोमियर पार्ट ऑफ क्रोमोसोम है, टीलोसेंट्रिक टाइप ऑफ क्रोमोसोम जो है ये फिर प्रेजेंट होता है। तो chromosomes के टाइप्स कितने हैं? chromosomes के हमारे साथ फोर टाइप जो है ये फिर प्रेजेंट होते हैं। किसके बेस पे है, मैंने आपके साथ ये बात शेयर कर ली है। Thank you very much.